इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि Learning Licence बन जाने के बाद में ड्राइविंग लाइसेंस को कैसे अप्लाई किया जाता है, अप्लाई करने के बाद में आपको क्या करना होगा, तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। इससे पहले मैंने वीडियो बना दिया है कि Learning Licence को कैसे अप्लाई किया जाता है, तो अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप उस वीडियो को देख के Learning Licence को अप्लाई करके उसे बना सकते हैं। तो उसके लिए क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन या फिर कंप्यूटर में गूगल खोलना है। सर्च बार में आपको टाइप करना है Parivahan dot G O V dot in, search कराएंगे, आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज खुल के आएगा। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब यहाँ पे आने के बाद में ड्राइवर्स लर्नर लाइसेंस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, जिसके बाद में नेक्स्ट पेज ये आएगा। अब यहाँ पे आपको अपने स्टेट का नाम सेलेक्ट करना होता है, तो जो भी आपका स्टेट है सेलेक्ट कर लीजिए, जिसके बाद में आपके स्टेट की जो वेबसाइट है खुल के आ जाएगी। अब यहाँ पे आपको इसे स्किप कर देना है और यहाँ पे अगर आप लर्निंग के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ से अप्लाई करेंगे। अगर आप परमानेंट लाइसेंस यानी कि ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई फॉर ड्राइविंग लाइसेंस के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, जिसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अपना लर्नर लाइसेंस नंबर डाल देना है, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल देना और कैप्चा कोड यहाँ पे डाल के ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। Learning Licence नंबर जैसे ही आपके लाइसेंस में है सेम वैसे डालना, अगर स्पेस है तो स्पेस लगाना है, ओब्लिक है तो ओब्लिक लगाना है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे देख सकते हैं जिस तरह से Learning Licence नंबर दिया है सेम ऐसे ही आपको Learning Licence नंबर पूरा यहाँ पे डालना होगा। जिसके बाद में आपके लाइसेंस की जो Learning Licence की डिटेल है पूरा आपका यहाँ पे डिटेल खुल के आ जाएगा। अब यहाँ पे स्क्रॉल करना, आपको कुछ भी नहीं करना, नीचे जाएंगे, यहाँ पे जो टू व्हीलर और फोर व्हीलर का ऑप्शन रहता है एम सी डब्ल्यू जी और एल एम बी, यहाँ पे आपको सेलेक्ट ऑल के ऊपर क्लिक कर देना है, जिसके बाद में इधर सेलेक्ट हो जाएगा, सबमिट के ऊपर क्लिक करना है, ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। देख सकते हैं आ गया congratulation your application has been submitted successfully, okay के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे एक रिसिप्ट आपके सामने आ जाएगी जहां पर कि आपका एप्लीकेशन नंबर, नाम और आपका जो एप्लीकेशन का डेट वगैरह सारा कुछ मिल जाएगा। तो बस यहाँ पे आपको अपना एप्लीकेशन नंबर नोट कर लेना है, मैं इसका स्क्रीनशॉट भी ले लेता हूं, ठीक। उसके बाद में नीचे जाना है, आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है, ठीक। जैसे आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे application number, date of birth, captcha डाल के आप सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना। उसके बाद में आपका एप्लीकेशन फॉर्म कुछ इस तरह से खुल के आएगा। स्क्रॉल करेंगे, नीचे जाएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म आपका चार स्टेप में कंप्लीट होगा। पहला step fill application form DL वाला कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद नीचे जाएंगे, यहाँ पे दिया है अपलोड डॉक्यूमेंट, तो यहाँ पे अब आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। इसके लिए प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक। प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, उसके बाद में यहाँ पे आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना Learning Licence साथ ही एड्रेस प्रूफ के तौर पर कोई एक डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना होगा। तो यहाँ पे हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं। सबसे पहले एड्रेस प्रूफ के लिए यहाँ पे हम आधार कार्ड को अपलोड करेंगे और यहाँ पे प्रूफ में आपको सेलेक्ट कर लेना है आधार विथ डीओबी, और इसके अलावा भी कोई दूसरा डॉक्यूमेंट अपलोड करना चाहते हैं तो उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैंने आधार कार्ड विथ डीओबी को सेलेक्ट कर लिया।
उसके बाद डॉक्यूमेंट नंबर में कुछ भी नहीं करना है। उसके बाद में इशूड बाई में आपको लिख देना है U I D A I. उसके बाद में इशू डेट अगर आधार कार्ड की आपको पता है तो आप आधार कार्ड से देख के डाल सकते हैं, अन्यथा चूज फाइल के ऊपर क्लिक करिए। जहां पर भी आपने आधार कार्ड को रखा है आपको आधार कार्ड को वहां से जाके सेलेक्ट कर लेना है, ओपन के ऊपर क्लिक करना है और अपलोड के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे जिसके बाद में पेज जो है एक बार रिफ्रेश होगा और यहाँ पे एक बार आपसे कंफर्मेशन मांगेगा, कंफर्म करेंगे और आपका आधार कार्ड जो है सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आधार कार्ड अपलोड हो गया। अब आपको यहाँ पे अपना Learning Licence भी अपलोड करना होता है, तो इसके लिए यहाँ पे डॉक्यूमेंट के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे लर्नर लाइसेंस के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे प्रूफ के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पर लर्नर लाइसेंस के ऊपर क्लिक कर देना है। और उसके बाद में यहाँ पे क्या करना है कि आपको डॉक्यूमेंट नंबर यहाँ पे डाल देना है। डॉक्यूमेंट नंबर में आपको अपने Learning Licence नंबर को ही डाल देना है। हालांकि पूरा Learning Licence नंबर नहीं आएगा, जितना आएगा बस उतना ही आपको डाल देना है। Learning Licence नंबर डालने के बाद में इशूड बाय में यहाँ पे आपको टाइप कर देना है ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट, ठीक, यहाँ पे लिख देना है कि ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट से जो है जारी हुआ है। उसके बाद में आपको क्या करना है कि यहाँ पे इशू डेट, आपका Learning Licence का इशू हुआ था तो उसमें इशू डेट दिया रहता है, जहाँ पे फोटो रहती है उसके ऊपर इशू डेट आपको वहाँ से डाल देना है और यहाँ पे चूज फाइल के ऊपर क्लिक करना है। जहाँ पर भी आपने Learning Licence को रखा है उससे सेलेक्ट करेंगे, ओपन के ऊपर क्लिक करेंगे, अपलोड के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आ गया कि all document are uploaded successfully, यानी कि जो आपका Learning Licence है और साथ ही एड्रेस प्रूफ में जो भी अपलोड किया और डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुका है। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना। स्क्रॉल करेंगे, नीचे जाएंगे। अब यहाँ पे फी पेमेंट आपको कटवाना होगा, प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक, जिसके बाद में पेमेंट वाले पेज पे आपको रीडायरेक्ट कर देगा। तो यहाँ पे आपका टू व्हीलर और फोर व्हीलर दोनों का जो परमानेंट लाइसेंस का फीस है यूपी में एक हज़ार रुपये है। यहाँ पे आपको जाना है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को सेलेक्ट करना है और यहाँ पे जो कैप्चा कोड दिया है इसे डालेंगे और डालने के बाद में आपको जो है नीचे जो पे नाउ का ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे I agree पे चेक बॉक्स पे टिक मार्क लगाना है, प्रोसीड फॉर पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे पेमेंट का आपको दो तरीका दिया गया है। पहला है आप नेट बैंकिंग से कर सकते हैं, दूसरा है आपके पास अगर कार्ड है, चाहे क्रेडिट कार्ड हो या डेबिट कार्ड हो तो उससे कर सकते हैं, ठीक। यहाँ पे यूपीआई, फोन पे, गूगल पे का ऑप्शन नहीं है, तो आपके पास अगर नेट बैंकिंग है या फिर डेबिट कार्ड है तो उससे कर सकते हैं। यहाँ पे नेट बैंकिंग के ऊपर हम क्लिक करते हैं और यहाँ पे आपको अपनी नेट बैंकिंग का यूजर नेम पासवर्ड डालना है, लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देना। उसके बाद में आपके सामने ये पेज खुल के आएगा, यहाँ पे स्क्रॉल करें, नीचे कंफर्मेशन आपको देना है। उसके बाद में आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजी जाएगी, ओटीपी डालेंगे, कंफर्म के ऊपर क्लिक कर देना। आप कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपका पेमेंट जो है सक्सेसफुली हो जाएगा। थोड़ा सा आप वेट करेंगे, जिसके बाद में पेज खुद ही रीडायरेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे आने के बाद में आपकी जो ट्रांजेक्शन डिटेल वगैरह देख सकते हैं। बाकी क्लिक here for print के ऊपर क्लिक करेंगे, इसके बाद में आपको जो रिसिप्ट है इसे प्रिंट कर सकते हैं या फिर अपने मोबाइल फोन में, कंप्यूटर में एज पीडीएफ सेव कर सकते हैं। रिसिप्ट को सेव करने के बाद में यहाँ से पेज को कट कर देना है और आपको दोबारा से आपको अपनी स्टेट की वेबसाइट पे चले जाना है और यहाँ पे एप्लीकेशन स्टेटस के ऊपर क्लिक करेंगे और, और यहाँ पे आपको अपना application number, date of birth, captcha code डाल के सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना। उसके बाद स्क्रॉल करेंगे, नीचे जाएंगे। अब यहाँ पे आपको डेट बुक करना होगा, किस डेट में आपको आरटीओ विजिट करना है, प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर या फिर लर्नर लाइसेंस नंबर से आपको डेट बुक करना होगा, तो यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर के ऊपर हम क्लिक करते हैं।
यहाँ पे आपका एप्लीकेशन नंबर, डीओबी आपका देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे जो कैप्चा कोड दिया गया है डालेंगे, सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना। बाद में इस तरह से डिटेल आपके सामने खुल के आएगी। यहाँ पे आपको टू व्हीलर और फोर व्हीलर दोनों को सेलेक्ट कर लेना है, प्रोसीड टू बुक के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आएंगे, इस कैलेंडर में आपको जिस भी डेट में आरटीओ जाना है, यहाँ पे ग्रीन कलर में जो डेट है उसी को आपको बुक करना है। रेड कलर वाली डेट जो है खाली नहीं है, यानी कि सीट वो अवेलेबल नहीं है, और ब्लू कलर वाली जो डेट है उस हॉलीडे है यानी कि छुट्टी है, और जो ग्रीन कलर है वही डेट है, उसी में से आपको किसी डेट को बुक कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने डेट को सेलेक्ट कर लिया, और जैसे आप डेट को सेलेक्ट करेंगे, डेट सेलेक्ट करने के बाद में इधर साइड में आपको टाइम भी सेलेक्ट करना होता है, जैसे कि 10 से 12 के बीच में आप जाना चाहते हैं, या फिर 12:30 से 2:30 के बीच में जाना चाहते हैं, या फिर 3 से 5 के बीच में। तो यहाँ से हम 10 से 12 वाला सेलेक्ट करते हैं और बुक स्लॉट के ऊपर आपको क्लिक कर देना। जिसके बाद में आपका जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस पर एक कोड जाएगा, ओटीपी जाएगा, उसे यहाँ पे डालेंगे, सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना। ठीक, जैसे आप ओटीपी डाल के सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एप्लीकेंट का नाम वगैरह सारा कुछ आ जाएगा। यहाँ पे आपका डेट और टाइम दिया गया है, कंफर्म करने के लिए कंफर्म टू स्लॉट बुक के ऊपर क्लिक करेंगे, जिसका जिसके बाद में आपका जो स्लॉट है कंफर्म बुक हो जाए। जिसके बाद में आपके सामने पेज खुल के आएगा। अब यहाँ पे आपकी जो कंफर्मेशन वाली रिसिप्ट है उसे डाउनलोड करना चाहते हैं, प्रिंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये कंफर्मेशन वाली जो रिसिप्ट है आपके सामने खुल के आ जाएगी, जिसमें कि आपका डेट और टाइम सारा कुछ दिया गया है। अब इतना काम करने के बाद में उसी डेट और उसी टाइम में आपको अपने आरटीओ में विजिट करना होगा। आपको इस रिसिप्ट को ले लेना है, जो कंफर्मेशन वाली अपॉइंटमेंट वाली रिसिप्ट है, फीस की रसीद को ले लेना है, और साथ ही Learning Licence और आधार कार्ड को आपको ले लेना है और आपको अपने आरटीओ में चले जाना है और वहाँ पे आपका जो टेस्ट वगैरह होगा सारा कुछ करवाना है। जिसके बाद में 2 से 3 दिन में आपका ड्राइविंग लाइसेंस अप्रूव हो जाएगा और बाई पोस्ट लगभग एक हफ्ते या फिर 10 दिन में डाक द्वारा आपके घर पर भी आ जाएगा।